नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट Bank of Maharashtra के बारे में, बिकॉज आज बैंक ने अपना क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस किया है। तो चलिए चेक करते हैं रिजल्ट कैसा आया। रिजल्ट अनाउंस हुआ, उसके बाद देख सकते हैं शेयर में लगभग एक परसेंट का उछाल यहाँ पर देखने को मिला। तो चलिए चेक करते हैं रिजल्ट आया कैसा है। जो भी नंबर हम लोग यहाँ डिस्कशन करेंगे लाख में रहेगा, इन कंपेरिजन जो होगा that would be on yearly and quarterly basis से कंपेरिजन किया जाएगा। ये आपका 2023 लास्ट ईयर का 2023 का रिजल्ट है। कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया है। ये आपका प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। चूंकि ये बैंक है तो देखिए टोटल इनकम बना कैसे, इंटरेस्ट के थ्रू इन्होंने अर्न किया है, अदर इनकम इंटरेस्ट अर्न के थ्रू यहाँ पर देखिए टोटल ब्रेकअप यहाँ पर बताया जा रहा है कैसे कैसे हुआ है, और अदर इनकम को जोड़ने के बाद बन गया टोटल इनकम। तो टोटल इनकम अभी कितना है देख सकते हैं, six, six lakh eighty thousand nine forty three का अभी बताया जा रहा है। लास्ट ईयर था fifty five lakh seven thousand five lakh seventy three thousand five fifty four का यहाँ पर बताया जा रहा है। तो देख सकते हैं साल दर साल में फाइव लाख सेवेंटी से बढ़कर के सिक्स लाख एटी हो गया, लगभग नाइनटीन परसेंट का यहाँ पर उछाल देखने को मिल रहा है ईयरली बेसिस साल दर साल में। एंड यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस में सिक्स लाख सेवेंटी सिक्स से बढ़ करके सिक्स लाख एटी थाउजेंड यहाँ पर हुआ, तो लगभग एक परसेंट का यहाँ भी उछाल देखने को मिल रहा है कंपनी के टोटल इनकम में। तो यहाँ पर ये पॉजिटिव साइड है, साल दर साल में नाइनटीन परसेंट का उछाल है, क्वार्टरली बेसिस में एक परसेंट का उछाल है। अब देखिए इस आ, ये तो हो गया इनकम का पार्ट। अभी ये खर्च एक्सपेंडिचर क्या इनका यहाँ पर है देखने को मिल रहा है। तो देखिए टोटल एक्सपेंडिचर अभी आया है फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का अभी बताया जा रहा है। लास्ट ईयर था three lakh eighty one thousand and previous quarter में था four lakh forty seven thousand. यानी कि सर, यानी कि देख सकते हैं साल दर साल ईयरली बेसिस में भी उछाल है एंड क्वार्टरली बेसिस में भी यहाँ पर उछाल देखने को मिला कंपनी के खर्च में, जो कि थोड़ा नेगेटिव हो गया क्योंकि एक्सपेंस सबसे ज्यादा बढ़कर आ रहा है। इस इनकम को, इस इनकम को एक्सपेंस से आप माइनस कर दीजिए तो आपका आ जाएगा, देख सकते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट या फिर profit before provision and contingency आ रहा है टू लाख ट्वेंटी का अभी बताया जा रहा है। लास्ट ईयर था वन लाख नाइन्टी टू, देख सकते हैं साल दर साल इसमें उछाल है एंड क्वार्टरली बेसिस में टू लाख ट्वेंटी नाइन से गिर करके टू लाख ट्वेंटी हो गया, तो क्वार्टरली बेसिस में यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहा है कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। अब ये देखिए यहाँ पर थोड़ा सा नेगेटिव साइड में हो गया कि क्योंकि क्वार्टरली बेसिस में यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहा है। अब है इस प्रोविजन को, प्रोविजन को माइनस कीजिए या प्रोविजन कंटीजेंसी, यानी कि वो पैसा जो कंपनी बैंक को लगता है कि डूब सकता है, रिस्की अमाउंट है, तो देखिए यहाँ पर उन्होंने अलग किया उस अमाउंट को। तो अभी देखिए कितना अलग किया जा रहा है, वो है eighty two thousand two hundred eleven का अभी लास्ट ईयर था nine nine ninety eight thousand four seventy nine का, यानी कि प्रोविजनिंग में यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है साल दर साल, जो कि बहुत बेहतरीन है, बहुत बढ़िया। एंड क्वार्टरली बेसिस में नाइन्टी फाइव थाउजेंड से प्रोविजनिंग गिर करके एटी टू थाउजेंड यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो ये भी बहुत ही बढ़िया, ये पॉजिटिव साइड में देखने को मिल रहा है। तो प्रोविजनिंग में यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। अब आगे बढ़ते हैं, कंपनी का चेक करते हैं। इस प्रोविजन को माइनस करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट क्या आया, तो नेट प्रॉफिट देखिए अभी है one lakh thirty two thousand seven hundred eight का, लास्ट ईयर था ninety one thousand nine seventy five, यानी ईयरली बेसिस में साल दर साल में अच्छा खासा उछाल है, फोर्टी फोर परसेंट, चौवालीस परसेंट का भारी भरकम उछाल देखने को मिल रहा है। एंड क्वार्टरली बेसिस में देखिएगा तो one lakh twenty nine One lakh twenty nine thousand three sixty eight से बढ़ करके one lakh thirty two thousand seven eight हो गया, यानी तीन परसेंट के यहाँ पे उछाल देखने को मिला है। अब बैंक का चेक कर लेते हैं ईपीएस अर्निंग पर शेयर, तो देखिए अभी वन पॉइंट एट एट का है, लास्ट ईयर था वन पॉइंट थ्री जीरो, देख सकते हैं ईपीएस में भी उछाल है, क्वार्टरली बेसिस में ईपीएस में वन पॉइंट एट थ्री से बढ़कर के वन पॉइंट एट हुआ, तो ईपीएस में भी उछाल देखने को मिला है ईयर इन क्वार्टरली बेसिस में। एनपीएस को चेक कीजिए तो देखिए एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यहाँ पर देखिए अभी एनपीए आया है one point eight four, last year था टू पॉइंट वन नाइन, यानी कि देख सकते हैं एनपीए में गिरावट देखने को मिल रही है जो कि बहुत ही शानदार है। क्वार्टरली बेसिस में वन पॉइंट एट फाइव से गिर करके वन पॉइंट एट फोर हो गया, तो एनपीए में भी गिरावट देखने को मिल रही है। तो रिजल्ट जो रहता है बहुत ही शानदार रिजल्ट है, because company के इनकम में भी उछाल देखने को मिला है, नेट प्रॉफिट में उछाल है, एनपीए में गिरावट है, एंड ईपीएस में उछाल देखने को मिला, तो रिजल्ट शानदार यहाँ पे देखने को मिला Bank of Maharashtra का। सो ये था complete update regarding Bank of Maharashtra quarter result. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.